Hello everyone, welcome back to our channel future study. तो गाइस, इस वीडियो में जो बीए प्रोग्राम के स्टूडेंट है एंड पॉलिटिकल साइंस के स्टूडेंट है, सेमेस्टर थर्ड में आपने सब्जेक्ट ले रखा है पॉलिटिकल साइंस प्राचीन और मध्यकालीन भारतीय राजनीतिक विचार। इसके इंपॉर्टेंट क्वेश्चन विद आंसर आपको इस वीडियो में हम कराने जा रहे हैं। तो सबसे पहले देखिए गाइस कि जो कि हमने इससे पहले आपको क्लासेस फर्स्ट करा चुके हैं, प्लस हमने जो मोस्ट इंपॉर्टेंट पंद्रह क्वेश्चन विद आंसर है इसकी पीडीएफ हमने आपको बता चुके हैं, प्लस उसमें हमने क्वेश्चन भी बता चुके हैं क्वेश्चन कौन कौन से हैं। अगर किसी भी स्टूडेंट को इस पीडीएफ को परचेज करना है तो WhatsApp नंबर पर मैसेज कर सकते हैं, जिसमें मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है पंद्रह और यही क्वेश्चन आपके पेपर में आएंगे, जो कि आपके पूरे सिलेबस के अकॉर्डिंग बनाया। आपको पता है ट्वेल्थ चैप्टर है, ट्वेल्थ चैप्टर के अकॉर्डिंग हमने पंद्रह क्वेश्चन लिए, जिसमें से आपके पेपर में छः से सात क्वेश्चन जरूर देखने को आ सकते हैं। ठीक है, इससे पहले ये क्लासेस फर्स्ट में हमने ये क्वेश्चन आपको कंप्लीट करा चुके हैं, पूरा क्वेश्चन विद आंसर की वीडियो अपलोड है, तो उस वीडियो को आप जरूर देख लीजिएगा। इसमें हम आपको क्वेश्चन नंबर एट का आंसर कराने जा रहे हैं, जो कि आपको दिखा देते हैं। देखिए क्वेश्चन आपके सामने क्वेश्चन नंबर एट है, जो इस क्वेश्चन का आंसर कराएंगे। तो क्वेश्चन क्या है देखते हैं। आपको किन तरीकों से लगता है कि कबीर और गुरु नानक के दार्शनिक सिद्धांत सामान्यवाद के विचार का प्रतिनिधित्व करते विवेचना कीजिए। तो आपके पेपर में या तो ये वर्ड आ सकता है या ये वर्ड आ सकता है, दोनों एक ही है। ठीक है, तो इसी टाइप से ये आपके ऑप्शन में इस टाइप से भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है। गुरु नानक और कबीर के सामान्यवाद की प्रमुख विशेषता की चर्चा कीजिए। तो ठीक है, क्वेश्चन पता चल गया किस टाइप से पेपर में आ सकता है। चलिए आंसर देखते हैं। सबसे पहले आपको परिचय लिखना होगा, तो देखते हैं। कबीर और गुरु नानक के विचार में कई समानताएं हैं। दोनों ने ही ईश्वर को एक बताया है और कुरीतियों के विरुद्ध में आवाज़ उठाई है। तो जो कबीर है प्लस गुरु नानक जी है, दोनों के बीच जो विचार होते हैं ना वो समानता, मतलब एक दूसरे से मिलते जुलते हैं और दोनों ही जो ईश्वर को एक रूप बताया गया है और प्लस जो उनकी जो कुरीतियाँ होती है मतलब बुराइयाँ होती है, उन दोनों ने उनका विरोध किया है। कबीर और गुरु नानक के संदर्भ जन की भाषा को छोड़ लोगों द्वारा बोली जाने वाली भाषा को चुना। मतलब कि देखो, कबीर और गुरु नानक ने कौन सी भाषा को चुना है कि जो लोगों द्वारा बोली जाती है, जन की बात भाषा नहीं, जन के अकॉर्डिंग हो गया, मतलब पूरे जो लोग कहते हैं उसको अकॉर्डिंग नहीं, जो एक लोग भी कहेगा ना उसकी भाषा को चुना जाएगा। इसके आगे देखिए, कबीर और गुरु नानक दोनों हिंदू मुस्लिम एकता, सांप्रदायिकता, सद्भाव और राष्ट्रीय सामाजिक एकता के कट्टर समर्थक और प्रवर्तक थे। वास्तव में दोनों आध्यात्मिक ने किसी भी व्यक्ति के जन्म के आधार पर किसी भी भेदभाव की निंदा की, चाहे वो धर्म, जाति, पंथ या जाति आदि हो। इस प्रकार दोनों ही जाति व्यवस्था में विश्वास नहीं करते थे।
तो देखो इसका यहाँ मतलब है कि जो कबीर और गुरु नानक जी हिंदू और मुस्लिम एकता के प्रतीक थे, उनमें वो लड़ाई झगड़ा नहीं चाहते थे। प्लस उन्होंने किसी भी जो व्यक्ति का जन्म होता है किसी के कारण वो विकलांग हो जाता है या जन्म के आधार पर या कोई भी भेदभाव होता है धर्म जाति उनके साथ पर उनको कोई भेदभाव नहीं किया जाता। और जाति प्रथा का होती है ना उस पर विश्वास नहीं करते, उसका भेद करते हैं, मतलब उसका भेद उसको वो कहते हैं कि वो बेकार है चीज़, ठीक है। अब देखिए जो आपका क्वेश्चन आ सकता है कि इनका अर्थ क्या है, तो यहाँ पर आपको पॉइंट है तो आपको लिखना होगा। क्वेश्चन आए तो अर्थ तो आपको जरूर लिखना होगा। देखिए कबीर और गुरु नानक सामान्यवाद का समर्थन किया। साम्यवाद का मतलब है पूजा प्रणाली, संप्रदाय, सांस्कृतिक धर्म को मिलाना। मतलब कि जो पूजा पाठ होती है, आपके संस्कृति होती है, धर्म होते हैं, उन सबको एकजुट करना, मिलाना, इसका मतलब है, ठीक है। कबीर के अनुसार संस्कृति एकता होनी चाहिए, मतलब जो संस्कृति है उसमें एकता होनी चाहिए। उन्होंने कहा कि हिंदू धर्म और इस्लाम दोनों एक ही बात कहते हैं, दोनों बहुदेववाद, अवतारवाद और मूर्ति पूजा का खंडन किया था। तो मतलब कि इन दोनों का एक ही मानना है, प्लस इन्होंने इनका खंडन भी किया है, मूर्ति पूजा अवतारवाद होते हैं इनका। गुरु नानक ने रामानंद, कबीर और नामदेव की भक्ति विच-, विचारधारा से प्रभावित होकर सूफीवाद और इस्लाम के दर्शन को आत्मसात करके सिख धर्म को एक सच्चा सामान्यवादी रूप दिया। उन्होंने समाज में व्यापक कई बुराइयों की आलोचना की। छुआछूत और तंत्र मंत्र उनके निराशे पर थे, निशाने पर थे और उन्होंने इस्लाम और धर्म के तत्वों को मिलाकर सिख धर्म की स्थापना की। तो देखो ये इन्होंने जो गुरु नानक है उन्होंने छुआछूत, भेदभाव इन सब के विरोध में किया और प्लस बुराइयों की आलोचना की, और जो इस्लाम धर्म है प्लस उन हिंदू धर्म के अकॉर्डिंग मिलाकर उन्होंने किस धर्म की स्थापना की, सिख धर्म की स्थापना की, इन दोनों को मिलाकर। इसके आगे देखिए कबीर और गुरु नानक के दार्शनिक सिद्धांत। कबीर और गुरु नानक सामान्यवादी रूप में कबीर और गुरु नानक दो महान भारतीय संत हैं जिन्होंने अपने जीवन काल में सामाजिक, धार्मिक और दार्शनिक सिद्धांत प्र-, को प्रकट किया। तो देखो जो कबीर है और गुरु नानक है, जो उनके जीवन में जो भी घटनाएं घटित होती है, जैसे सामाजिक अकॉर्डिंग, धार्मिक और दार्शनिक, इन सबको प्रकट किया उन्होंने, ठीक है, लोगों के सामने लाया। कबीर और गुरु नानक ने अपने जीवन काल में भारतीय समाज को सामान्यवाद के महत्व का महसूस कराया और उनको दार्शनिक विचार, समानता, एकता और एकीकृतता के मूल सिद्धांत पर निर्भर करते हैं। तो देखो जो इन दोनों का है कि इनके महत्व के बारे में इनको बताया गया समाज में जो लोग हैं, प्लस जो दार्शनिक विचार होते हैं, समानता, उनकी एकता पर उन्होंने बल दिया और सिद्धांत के अकॉर्डिंग लोगों को प्रेरणा दी, ठीक है। अब देखिए जो कबीर है उनके अकॉर्डिंग जो उनके सिद्धांत थे वो क्या क्या उनके विचार थे, तो ये देखिए। फिर इसके बाद इसी टाइप से जो कबीर के बाद गुरु नानक के अकॉर्डिंग पॉइंट आएगा। तो ये फर्स्ट पॉइंट है एकता का सिद्धांत।
कबीर ने सभी मानव को एक परमात्मा के अनुयायी माना और सभी के लिए एकता का उल्लेख किया। उन्होंने सभी को एक ही आदिवासी या परम जाति के रूप में देखा। मतलब उनका मानना है कि जो सभी व्यक्ति एक ही जाति के, एक ही परमात्मा के देन है और वो सभी एकता की भावना एक दूसरे में रखनी चाहिए, कोई भी भेदभाव नहीं करना चाहिए, ठीक है। सेकंड पॉइंट है निरंकार। कबीर ने भगवान को निरंकार, अव्यक्त और स्वयं शक्तिमान माना। उन्होंने भगवान को सब कुछ सब कुछ में व्यापक माना। मतलब उनका मानना है कि जो भगवान ना सब कुछ में व्यापक, मतलब शक्तिशाली भी है, निरंकार भी है, सबके लिए प्रेरणा स्रोत भी और भगवान है। थर्ड पॉइंट है भक्ति की महत्वपूर्णता। उन्होंने भक्ति को एक मार्ग बताया और भक्ति के माध्यम से परमात्मा को प्राप्त करने की महत्वपूर्णता को बताया। मतलब कि ये बताया कि जो भक्ति एक ऐसा रास्ते, रास्ता है जिसके द्वारा भगवान को प्राप्त किया जा सकता है। फोर पॉइंट देखते हैं, कबीर ने निर्भीकता को एक अहम गुण माना और लोगों को अपने आप को समाप्त करने की सलाह दी। तो ये फोर पॉइंट ही लोगों अपने आप को समाप्त करें, ये ये अच्छा गुण है, इन्होंने बताया, ठीक है। अब आगे गुरु नानक, तो देखिए गुरु नानक के क्या विचार थे। एक ईश्वर और सभी का एक ही पिता, मतलब कि जो ईश्वर भगवान है ना, सभी का एक ही पिता है। देखिए गुरु नानक ने एक ईश्वर की उपासना की और सभी मनुष्य को एक ही परिवार के सदस्य के रूप में माना। मतलब कि जो ईश्वर है सभी का पिता है, प्लस जो सभी परिवार के एक ही सदस्य हैं, कि जब भी तो एक पिता हुआ। देखिए स्वयं धर्म संभावना, उन्होंने सभी धर्मों को सम्मान और समर्थ बताया और उनकी अच्छाइयों को स्वीकार किया। उन्होंने बताया कि जो सभी धर्म में सम्मान है, कोई भी किसी से कम नहीं है और सबकी अच्छाइयाँ है। सेवा और भलाई, गुरु नानक ने सेवा और आपसी आदान प्रदान का माध्यम माना और समाज के भले के लिए समर्थक बनने की सलाह दी। मतलब कि जो सेवा है, आप एक दूसरे की सेवा कीजिए, आदान प्रदान कीजिए अपनी चीज़ों का, समाज में सबके भले के अकॉर्डिंग सलाह दीजिए और बात कीजिए, ठीक है, सबकी भलाई होनी चाहिए। गुरु शिष्य परंपरा, गुरु नानक ने एक अद्वितीय गुरु शिष्य परंपरा की शुरुआत की जिसमें उनके शिष्य गुरु अंग और उनके उत्तराधिकारी माना। तो देखो उन्होंने एक शुरुआत की जिसमें उन्होंने उत्तराधिकारी इनको माना गया था, ठीक है, और सभी के अकॉर्डिंग। कबीर और गुरु नानक ने समाज को एकीकृत करने, धार्मिक सहिष्णुता को बढ़ाने और समानता के मूल सिद्धांत को बढ़ावा देने के लिए अपने दार्शनिक सिद्धांत का प्रचार किया। तो उन्होंने क्या किया था, अपने दार्शनिक सिद्धांत का प्रचार किया कि जो समान समाज में समानता आ सकती है, धार्मिक विचार आ सके, किसी के साथ कोई गलत ना हो, कोई भेदभाव ना हो। उनके दार्शनिक विचार आज भी मानवता के लिए महत्वपूर्ण है, मतलब मानवता मतलब लोगों के लिए बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है। उनके सामान्यवादी मूल सिद्धांत का अनुसरण करने का प्रेरणा स्रोत है और ये उनके प्रेरणा स्रोत है उनके करने का। अब देखिए निष्कर्ष में आप क्या लिख सकते हैं, कबीर और गुरु नानक ने अपने जीवन काल में समाज को सामान्यवाद के महत्व को महसूस कराया। उनको दार्शनिक सिद्धांत ने समानता, एकता बनाने के मूल सिद्धांत को बढ़ावा दिया। इन दोनों संतों ने दार्शनिक विचार आज भी मानवता के लिए प्रेरणा स्रोत है और समाज में एकीकृतता और धार्मिक सहिष्णुता को बढ़ावा देने का एक महत्वपूर्ण माध्यम है। उनके सिद्धांत ने समाज को धार्मिक, सामाजिक उत्थान की दिशा में मार्गदर्शन दिया और व्यक्तिगत एवं सामाजिक जीवन को सहारा। मतलब यह जो गुरु नानक है और कबीर जी है, उनके द्वारा समाज में बहुत सारी प्रेरणा स्रोत मिली। इनके द्वारा समाज में लोगों का जीवन अच्छा बना और जो मानवतावाद की प्रेरणा मिली और दार्शनिक विचार से अपने विचारों को बढ़ावा मिला और धर्म जो सभी लोग एक जैसे है, किसी के साथ कोई भेद नहीं, सभी का धर्म ऊंचा है, सबको सम्मान अधिकार है, ये सब आप लिख सकते हैं, ठीक है, निष्कर्ष। तो गाइज फाइनली ये क्वेश्चन विद आंसर यहाँ कंप्लीट हो चुके हैं। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक शेयर कीजिए। ये क्वेश्चन की वीडियो हमारी सेकंड थी, इससे पहले जो हमने सभी पंद्रह क्वेश्चन बता चुके हैं उस वीडियो को देखिए। फिर उसके बाद एक क्वेश्चन विद आंसर करा चुके हैं। जिस भी स्टूडेंट को इस पीडीएफ को परचेस करना है WhatsApp पर मैसेज कर सकते हैं। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन विद आंसर है जो कि अब पॉइंट टू पॉइंट आंसर है, आपको अच्छे से याद भी हो जाएंगे। तो वीडियो को शेयर कीजिए। इसके नेक्स्ट क्लास से थर्ड आपको चाहिए तो कमेंट बॉक्स में मैसेज कीजिए, तो अपलोड करेंगे। Thank you.